Hello friends, welcome back to my channel smile openly with doctor Poonam. वैसे तो दांत में दर्द एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम होती है। किसी के भी किसी भी वक्त कभी भी दांत में दर्द हो सकता है, लेकिन जिनके कभी ये दर्द हुआ है वो समझ सकते हैं कि ये कितना सीवियर होता है, बहुत ज़्यादा असहनीय होता है। उस टाइम बस दिमाग में ये रहता है कि कैसे ही करके हम इस दर्द को कम कर लें या ख़त्म कर लें, और नहीं तो दांत को ही निकाल के फेंक दे ताकि हमारा दर्द है वो वो जड़ से ख़त्म हो जाए। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी घरेलू चीज़ें बता रही हूँ, उपाय बता रही हूँ, जिसकी मदद से अगर आपके दांत में कभी दर्द हो गया, अचानक तेज़ दर्द हो गया रात के वक्त या किसी भी समय, और आप डेंटिस्ट से कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हो, तो ऐसी सिचुएशन में आप अपने दांत के दर्द को तुरंत ठीक कर सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अब शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले तो मैं आपको स्टार्ट में ही एक बात क्लियर कर देना चाहूँगी कि जब कभी भी दांत में दर्द होता है और सीवियर दर्द होता है तो ऐसा नहीं होता है कि आपने घरेलू उपाय किए और आपका दांत का दर्द जड़ से ख़त्म हो जाएगा। नहीं, आपका दांत का दर्द थोड़े देर के लिए या कुछ दिनों के लिए या कुछ समय के लिए ठीक हो सकता है, लेकिन इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको डेंटिस्ट के पास जाके करवाना होगा। अब जानते हैं कि सबसे पहले दांत में दर्द होता क्यों है, किन कारणों की वजह से होता है, क्योंकि अगर कारण पता होगा तो उसका ट्रीटमेंट करना बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा और कारणों के आधार पर ही उसके घरेलू उपाय भी हम कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो मेन कारण है वो होता है दांत के अंदर कैविटी होना। अगर आपके दांत में कैविटी हो गई है तो उसमें कुछ कभी भी आपने कुछ खाना खाया तो खाना फंस जाता है और फंसने की वजह से आपके दर्द हो सकता है और रात के समय वो ज़्यादा मतलब बढ़ जाता है। स्टार्ट में शुरू में थोड़ा-थोड़ा फील होता है और जब आप सोते हो तो वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो कैविटी की वजह से दांत में दर्द हो जाता है। या फिर आपके अब्सेस बन गई है दांत के अंदर, अगर आपकी पल्प में अब्सेस बन गई है तो अब्सेस की वजह से भी आपके दांत में सीवियर पेन होता है। या फिर मसूड़ों में कोई इन्फेक्शन है, मसूड़ों में अगर इन्फेक्शन है, मसूड़ों में पस बन गई है तो उसकी वजह से भी आपके मसूड़े और दांत दोनों में दर्द हो सकता है। अक्कल दाढ़ में अगर किसी की अक्कल दाढ़ निकल रही है या टेढ़ी आई है या वहाँ पे कुछ खाना एक्यूमुलेट हो गया है तो उस सिचुएशन में भी आपके दांत में सीवियर पेन हो सकता है।
इसके अलावा अगर दांत क्रैक हो गए किसी भी कारण से, मान लो आपने कोई हार्ड चीज़ खाई है, उसकी वजह से आपके मतलब जैसे ही बाइट करते हो तो कभी-कभी ऐसी बाइट हो जाती है जिसकी वजह से दांत का कोई पोर्शन ब्रेक हो जाता है, क्रैक हो जाता है, तो इस सिचुएशन में भी दांत में सीवियर पेन हो जाता है। या फिर एक्सीडेंटली आप गिर गए हो, कहीं चोट लग गई है, तो उसका इफेक्ट भी आपके दांत पे आता है, इस वजह से भी दांत में दर्द हो सकता है। कभी-कभी आपकी जो जबड़े में प्रॉब्लम होती है, यानी कि टीएमजे जिसकी प्रॉब्लमेटिक होती है, वो टीएमजे के साथ साथ दांतों में भी उसके दर्द होना शुरू हो जाता है। और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो तंबाकू गुटखा का सेवन करते हैं, उनके दांतों में भी, क्योंकि इनेमल की जो ऊपरी लेयर होती है तंबाकू गुटखा का सेवन करने वालों के, वो लेयर है वो हट जाती है, जिसकी वजह से उनकी सेंसिटिविटी शुरू हो जाती है और धीरे-धीरे वो सेंसिटिविटी दर्द में कन्वर्ट हो जाती है, तो उन लोगों के भी दांत में दर्द हो जाता है। इनेमल घिसने का मतलब मैं ये बोलना चाहूँगी कि जो हमारा दांत होता है वो तीन लेयर का बना होता है। जो ऊपरी लेयर होती है उसको हम इनेमल बोलते हैं और सेकेंड लेयर को डेंटिन और थर्ड लेयर को हम पल्प बोलते हैं। तो ऊपरी जो लेयर होती है इनेमल, वो सिर्फ तंबाकू गुटखा खाने वालों के ही नहीं, बल्कि अगर कोई टीथ ग्राइंडिंग करते हैं उनके भी घिस सकती है। नॉर्मली ही बहुत सारे एज फैक्टर, जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है वैसे वैसे उसकी इनेमल है वो घिसने लग जाती है, तो उन लोगों में भी दांत में दर्द कभी भी हो सकता है। या फिर हाल ही में आपने कोई डेंटल ट्रीटमेंट करवाया हो, जैसे कि रूट कैनाल ट्रीटमेंट या दांतों में फिलिंग करवाई है या फिर कैपिंग करवाई है, तो इस सिचुएशन में भी कभी-कभी दर्द हो जाता है। रूट कैनाल ट्रीटमेंट में अगर कुछ भी कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो दो या तीन महीने या छः महीने बाद फिर से वहाँ पे पेन हो सकता है। या फिर आपने आपकी कैविटी डीप है और आपने फिलिंग करवा ली है तो इस सिचुएशन में भी आपके दर्द हो सकता है। या फिर केप लगवाई है तो केप के बाद भी कुछ लोगों के पेन रहता है, तो ये भी दांत में दर्द के कुछ कारण हैं। तो ये तो हमने जाना कि कारण कि क्यों होता है दांत में दर्द। अब जानते हैं इसका ट्रीटमेंट क्या है। मैं यहाँ पे डेंटल ट्रीटमेंट अभी नहीं बताऊंगी, मैं आपको थोड़ा सा ज़रूर लास्ट में बताऊंगी, लेकिन अभी मैं आपको सिर्फ घरेलू उपाय बता रही हूँ, क्योंकि घरेलू उपाय बताने का कारण ये है कि अगर आप घर में इस, इस वक्त मौजूद हो और आप डेंटिस्ट के पास नहीं जा पा रहे हो, क्योंकि डेंटल ट्रीटमेंट तो आप डेंटिस्ट के पास जाने से ही होगा, लेकिन कहीं सफ़र कर रहे हो, कहीं ऐसी सिचुएशन में हो, रात के समय दर्द हो गया और इतना सीवियर है कि आप बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हो, तो ये घरेलू उपाय आपके ज़रूर काम आएंगे। तो सबसे पहला मेरा जो उपाय है वो है लौंग और लौंग का तेल। लौंग का तेल या लौंग के बारे में आपने सबने सुन रखा होगा, आप यूज़ भी करते होंगे। जब भी आपके पेन हुआ है तो आपने दांत दर्द में शामिल किया होगा, जब भी कभी दांत में दर्द हुआ है तो आपने खुद से ही लौंग है वो लगाया होगा ताकि आपका दांत का दर्द ठीक हो जाए। लेकिन उसका थोड़ा इफ़ेक्ट आता है, आपने सोचा होगा यार इतना अच्छा इफ़ेक्ट क्यों नहीं आता, क्योंकि इसको लगाने का एक तरीका होता है। ऐसे लगाओगे तो वो इतना ज़्यादा फ़र्क आपके दांत पे नहीं डालता है। आपको क्या करना है, लौंग दो या तीन लौंग ले लीजिए और उसको अच्छे से पीस लीजिए। पीसने के बाद उसको अन-, उसके अंदर थोड़ा सा आप नारियल का तेल ऐड कर लीजिए, हल्का सा, और थोड़ी सी हल्दी और नमक ऐड कर लीजिए और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लीजिए।
और उसके बाद उस पेस्ट को आप अपने कॉटन रोल की मदद से या किसी स्पून, छोटे सी पतला कुछ इंस्ट्रूमेंट लेके आप अपने दांत के अंदर जिसमें तेज़ दर्द हो रहा है वहाँ पे लगा के ऊपर से कॉटन लगा के छोड़ दीजिए। आप देखोगे कि with in five to ten minutes आपका दांत का दर्द है वो कम हो जाएगा और धीरे धीरे कुछ समय बीतेगा तो एक बार के लिए तो एकदम ठीक हो जाएगा। लेकिन ये परमानेंट ट्रीटमेंट नहीं है। अगर केविटी है, वहाँ को इन्फेक्शन है तो आपको डेंटिस्ट के पास जाके बाद में इसको ट्रीटमेंट करवाना है। इसके अलावा अगर आपके पास लौंग का तेल है तो आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़े से छोटी सी बॉल बनाए हो कॉटन की और उसके अंदर एक या दो ड्रॉप ऑयल डालिए, क्लोव ऑयल डालिए और अपने जिस दांत में दर्द हो रहा है वहाँ पे लगा के मुंह बंद करके रख लीजिए। वो भी आपके धीरे धीरे कुछ ही समय में आपके दांत के दर्द को कम कर देगा और कुछ कुछ देर के लिए या कुछ घंटों के लिए वो एकदम से ठीक हो जाएगा। तो आप इजीली कुछ समय निकाल सकते हैं, फिर आप डेंटिस्ट को जाके इसका पूरा ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। तो ये तो है हमारा पहला उपाय। इसके अलावा लहसुन, लहसुन में एंटी माइक्रोबियल, एंटीबैक्टीरियल और साथ ही एनाल्जेसिक गुण होता है जो आपके दांत को दर्द को ठीक करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। आपको क्या करना है, लहसुन को अच्छे से पीस लेना है और उसमें थोड़ा सा नमक ऐड करना है और उसको भी आपको अपने जिस दांत में दर्द हो रहा है वहाँ पे लगा के ऊपर से कॉटन रख के कुछ देर के लिए यानी पाँच से दस मिनट आप लगे रहने दीजिए, उससे भी आपका दांत का दर्द है वो ठीक होता है। इसके अलावा आप अमरूद की पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके घर में या नियर बाय अमरूद है तो आप उसकी ताज़ा पत्तियां निकालिए और उस ताज़ा पत्तियों का इस्तेमाल अपने दांत के दर्द में कर सकते हो। इसको इस्तेमाल करने के दो या तीन तरीके होते हैं। एक तो आप डायरेक्ट चबा भी सकते हो, दूसरा आपको क्या करना है, एक पानी, थोड़ा सा पानी उबालना है और उस पानी के अंदर कुछ पत्तियां, अमरूद की कुछ पत्तियां डाल दीजिए और उसको अच्छे से उबलने दीजिए। उबलने के बाद उसमें थोड़ा सा नमक ऐड कीजिए और फिर छान कर उसको माउथ वॉश की तरह आप उससे कुल्ले कर लीजिए। अब दिन में अगर दो या तीन बार ये प्रोसेस करते हो इससे भी आपका दांत का दर्द है वो ठीक होता है। इसके अलावा आप पत्तियों को पीस कर उसका पेस्ट बना सकते हो और उस पेस्ट में थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक ऐड करके जो दांत दर्द कर रहा है वहाँ पे लगा सकते हो। अगर आपके दांतों में सेंसिटिविटी है, सेंसिटिविटी की वजह से अगर आपके पेन हो रहा है तो आप ओवरऑल पूरे टीथ में ये पेस्ट लगा के कुछ समय के लिए अगर छोड़ते हो तो आपकी सेंसिटिविटी भी दूर होती है, क्योंकि इसमें एनाल्जेसिक गुण, एंटी माइक्रोबियल और एंटीबैक्टीरियल गुण होता है जो दांत और मुंह में मौजूद जो बैड माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है उनको डिस्ट्रॉय करके आपके दांत को हेल्दी बनाता है। तो अमरूद और अमरूद की पत्तियां बहुत फ़ायदेमंद होती है दांत के दर्द के लिए।
इसके अलावा अगर आपके हल्का फुल्का सेंसिटिविटी या पेन है तो आप गुनगुने पानी में नमक डाल के कुल्ले कीजिए, इससे भी आपका दांत का दर्द है वो ठीक होता है। दिन में तीन से चार बार करते हो तो इससे आपका इन्फेक्शन ठीक होता है, क्योंकि जो नमक है वो नेचुरल एंटीबायोटिक का काम करता है। जब वह पानी में घुल जाता है तो वो जितने भी आपके मुंह के हैं बैड माइक्रो ऑर्गेनिज्म उनको डिस्ट्रॉय करता है। लेकिन ये सीवियर दांत के दर्द में इससे इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है, लेकिन हल्का हल्का अगर पेन है, सेंसिटिविटी है, मसूड़ों में इन्फेक्शन है तो इससे आपको ज़रूर बेनिफिट होगा। तो ये कुछ घरेलू उपाय है जिनकी मदद से आप अपने दांत के दर्द को तुरंत ठीक कर सकते हैं। ये तो हमने जाना कि घर में इसका कैसे इलाज करें। अब ये जानते हैं कि डॉक्टर इसका क्या ट्रीटमेंट करते हैं। अगर आपके कैविटी की वजह से दर्द है तो फिर आपकी डॉक्टर है वो डेंटिस्ट है वो फिलिंग करेंगे। अगर अब्सेस बन गई है तो उसका रूट केनाल ट्रीटमेंट कर सकते हैं। या फिर अक्ल दाढ़ में दर्द है, बहुत बार क्या होता है हमारे अक्ल दाढ़ टेढ़ी होती है, अब पूरी रप नहीं होती है तो उसका अलग ट्रीटमेंट होता है, उसके लिए हो सकता है वो आपका रिमूव करे। या फिर अगर वो पेरिकोरोनाइटिस यानी कि पूरा मसूड़ा अक्ल दाढ़ पे आ गया है तो उसको मसूड़े को हटा दिया जाता है जिससे वो इजीली इरप्ट हो जाती है। तो इस तरीके से उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। या फिर अगर आपके दांत घिसने की वजह से प्रॉब्लम है, दर्द है, तो उसके लिए डिसेंसिटाइजिंग पेस्ट दिए जाते हैं, कुछ बॉन्डिंग ट्रीटमेंट किए जाते हैं। इस तरीके से आपके दांत का दर्द है वो ठीक कर देते हैं डेंटिस्ट। इन सब के अलावा अगर आपके बहुत ज़्यादा सीवियर पेन हो रहा है और कोई भी घरेलू उपाय काम नहीं कर रहे हैं तो आप केट्रोल डीटी नाम से यानी कि केटोफोर्ड सॉल्ट की एक मेडिसिन आती है, आप वो ख़रीद के लेके आ सकते हो। उसको थोड़े से पानी में डिजोल्व करके आप पी जाइए, उससे तुरंत आपके दांत का दर्द है वो ठीक हो जाता है। इसके अलावा हल्का है तो आप कोई भी पेन किलर भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इसको ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, एक या दो बार करना है, फिर आपको डेंटिस्ट को चेक करवाना है। तो ये है हमारा आज का टॉपिक। अगर अब आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.